दोस्तों, हॉलीवुड में चल रही डबल स्ट्राइक का भारतीय अभिनेत्री प्रियंका चोपड़ा ने समर्थन किया है। उन्होंने इंस्टाग्राम पर पोस्ट करते हुए लिखा कि मैं अपनी यूनियन और कोलीग्स के साथ खड़ी हूँ। एकजुटता में हम लोग बेहतर कल का निर्माण करते हैं। दोस्तों, हॉलीवुड इतिहास में तिरसठ साल बाद यह पहला मौका है जब हॉलीवुड में टोटल शटडाउन हो गया है, जिसके चलते कई टीवी शोज के एपिसोड लटक गए हैं तो तमाम फिल्में भी लटक गई हैं। यहाँ तक कि कई प्रोडक्शन हाउसेज में ताला बंद हो गया है। दोस्तों, मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक इससे पहले 1960 में इसी तरीके की स्ट्राइक हुई थी, जब एक्टर और बाद में अमेरिकन प्रेसिडेंट बने रोनाल्ड रीगन ने स्ट्राइक को लीड किया था। हॉलीवुड में पिछले दो महीने से राइटर्स हड़ताल पर थे और अब एक्टर्स भी उनके साथ आ गए हैं। दोस्तों, आइए स्ट्राइक की वजह जानते हैं। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक सिनेमा और टेलीविज़न में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यानी एआई की एंट्री से हॉलीवुड से जुड़े आर्टिस्ट को खतरा पैदा हो गया है। इन्हें लगने लगा है कि जिस तरह एआई का चलन बढ़ रहा है उससे उनकी छुट्टी हो सकती है। लिहाजा उनकी मांग है कि बेहतर वेतन और नौकरी की सुरक्षा मिले। कलाकारों की सबसे बड़ी union Screen Actors Guild American Federation of Television and Radio Artist पिछले काफ़ी अरसे से हॉलीवुड के फिल्म स्टूडियोज के मालिकानों से बात कर रही थी, लेकिन जब बात नहीं बनी तो स्ट्राइक शुरू कर दी। इस यूनियन से तकरीबन एक लाख साठ हजार आर्टिस्ट जुड़े हैं। टॉम क्रूज, angelinajolie और जॉनी डेप जैसे कलाकार इस यूनियन के मेंबर हैं। हॉलीवुड प्रोडक्शन पहले से ही संकटों से घिरा हुआ था, जब मई में स्क्रिप्ट राइटर्स ने स्ट्राइक शुरू की थी। अब एक्टर्स की इस बड़ी यूनियन की स्ट्राइक ने हॉलीवुड को एक बड़े संकट में डाल दिया है। दोस्तों, अगर स्ट्राइक लंबे समय तक चली तो कई फिल्में रुक सकती हैं, जिससे हॉलीवुड को भारी नुकसान हो सकता है। दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। दोस्तों, आज का सफ़र बस इतना ही। मिलते हैं एक और नई थीम के साथ एक नए वीडियो में। तब तक के लिए खुदा हाफिज़।